Hello friends, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल exam hints में। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे आजमगढ़ यूनिवर्सिटी में हुए physical education and yoga के क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन, जो कि आपके परीक्षा के लिए भी बेहद महत्वपूर्ण होगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। बात करें पहले प्रश्न की, तो पहला प्रश्न है पौराणिक खेल कौन सा नहीं है? तो पौराणिक खेल कौन सा नहीं है, इसके ऑप्शन है गिल्ली डंडा, कंचा, स्टैचू, फुटबॉल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third statue. Statue कोई पौराणिक खेल नहीं है तथा स्टैचू कोई किसी प्रकार के खेल में नहीं आता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है मनोरंजन के आयोजन में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो मनोरंजन के आयोजन में सबसे महत्वपूर्ण कारक होता है मटेरियल यानी कि सामग्री। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता क्यों पड़ती है? तो शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता शारीरिक, मानसिक एवं नैतिक मूल्यों के विकास के लिए आवश्यकता होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अगला प्रश्न है what is the meaning of fitness, यानी कि फिटनेस का क्या अर्थ है? तो फिटनेस का अर्थ होता है बिना थके प्रतिदिन की गतिविधियों को पूरा करना ही फिटनेस कहलाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अगला प्रश्न है शारीरिक फिटनेस का क्या महत्व है? तो शारीरिक फिटनेस के महत्व में यह वजन को नियंत्रित करता है, दिल को स्वस्थ रखता है, स्ट्रोक को कम करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला कारक कौन है? तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं वातावरण, पानी, ऑप्शन थर्ड है आनुवंशिकी स्वास्थ्य सेवाएं तथा ऑप्शन फोर है दैनिक खान पान। तो जो दैनिक खान पान होता है वह स्वास्थ्य को अत्यधिक प्रभावित करने वाला कारक होता है। अतः राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। अगला प्रश्न है स्वास्थ्य संबंधी फिटनेस के घटक हैं, तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं मांसपेशी शक्ति, अधिक ऊर्जा, बल तथा चौथा ऑप्शन दिया गया है अनुकूलन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट मांसपेशी शक्ति स्वास्थ्य संबंधी फिटनेस के घटक में से है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। अगला प्रश्न है वेलनेस का अर्थ है, इसके ऑप्शन दिए गए हैं स्वस्थ रहना, मन, आत्मा और शरीर को स्वस्थ रखना, ऑप्शन थर्ड है बीमारियों को दूर, बीमारियों से दूर रहना तथा ऑप्शन फोर है उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है मोटापा किससे मापा जाता है? तो मोटापा बी एम आई से मापा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगले प्रश्न है मोटापे का लक्षण क्या है? तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं नींद ना आना, खराटे लेना, सांस जल्दी फूलना तथा फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड सांस जल्दी फूलना मोटापे का प्रमुख लक्षण है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड।
अगला प्रश्न है, वजन बढ़ने का कारण क्या है? तो इसके ऑप्शन है थायराइड, ऑप्शन सेकंड बीमारी, ऑप्शन थर्ड है अच्छा मेटाबॉलिज्म तथा ऑप्शन फोर है दैनिक खान पान। तो राइट आंसर है ऑप्शन फोर दैनिक खान पान। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है व्हाट इज स्ट्रोक, यानी कि पक्षाघात क्या होता है? तो पक्षाघात का अर्थ होता है मस्तिष्क में रक्त की आपूर्ति का रुक जाना ही पक्षाघात या स्ट्रोक कहलाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला प्रश्न पूछा है तनाव कितने प्रकार के होता है? तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं सकारात्मक, नकारात्मक, सकारात्मक एवं नकारात्मक तथा फोर्थ ऑप्शन है बौद्धिक तनाव। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड सकारात्मक एवं नकारात्मक। अगला प्रश्न है तनाव क्या है? तो तनाव है मन की स्थिति में उपजा हुआ विकार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा तनाव का स्रोत है? तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं पर्यावरण, सामाजिक तनाव, शारीरिक तनाव तथा फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन नकारात्मक तनाव का उदाहरण है? तो इसके ऑप्शन है बेरोजगारी, कानूनी समस्या, तलाक तथा फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो ये सभी नकारात्मक तनाव के अंतर्गत आते हैं, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है ओलंपिक ध्वज में गोलों की संख्या कितनी होती है? तो ओलंपिक ध्वज में गोलों की संख्या कुल पाँच होती है। अगला प्रश्न है द्रोणाचार्य अवार्ड किसको दिया जाता है? तो द्रोणाचार्य अवार्ड सर्वे सर्वश्रेष्ठ गुरु को दिया जाता है, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला प्रश्न पूछा है बास्केटबॉल में मैच की शुरुआत कैसे होती है? तो बास्केटबॉल मैच में रेफरी के द्वारा बॉल को ऊपर फेंककर मैच की शुरुआत होती है, अतः राइट आंसर होगा option number second throw ball से। अगला प्रश्न है वॉलीबॉल कोर्ट की माप क्या होती है? तो वॉलीबॉल कोर्ट की माप होती है 18 मीटर लंबाई तथा 9 मीटर उसकी चौड़ाई, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड। अगला प्रश्न है पेनाल्टी किक किस खेल से संबंधित है? तो पेनाल्टी किक फुटबॉल खेल से संबंधित होता है, पर यहाँ पर ऑप्शन फुटबॉल नहीं दिया गया है, तो इसे आप देख लेंगे तथा इसका राइट आंसर मिलने पर आपको बता दिया जाएगा। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला प्रश्न है मैराथन की दूरी कितनी होती है? तो मैराथन की दूरी होती है बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किमी, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला रिपीटेड क्वेश्चन है मनोरंजन के संगठन में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो मनोरंजन के संगठन में सबसे महत्वपूर्ण कारक है मटेरियल्स यानी कि सामग्री, अतः इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
अगला प्रश्न है, पेशी खिंचाव को किस रूप में जाना जाता है? तो पेशी खिंचाव को मोच के टर्म में जाना जाता है, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अगला प्रश्न है, महाविद्यालय में शारीरिक शिक्षा की जागरूकता का मुख्य माध्यम क्या है? तो इसका राइट आंसर जहां तक हमें लग रहा है वह होगा इंट्राम्यूरल। बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है, कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि परिपक्वता के बाद बहुत छोटी हो जाती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर पिट्यूटरी। अगला प्रश्न है, शरीर की सबसे लंबी पेशी है? तो इसमें जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उनमें सबसे लंबी पेशी में हैमस्ट्रिंग आती है, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर। अगला प्रश्न पूछा है, मानव शरीर में कितनी प्रमुख लार ग्रंथियां होती हैं? तो मानव शरीर में कुल प्रमुख में कुल तीन लार ग्रंथियां होती हैं, जिनमें पहली पैरोटिड ग्लैंड होती है, दूसरी सब मैंडिबुलर ग्लैंड होती है तथा तीसरी सब लिंगुअल ग्लैंड होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन तीन नहीं दिया है, तो इस क्वेश्चन को आप देख लेंगे। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम L N U P I की स्थापना कहाँ की गई? तो इसका फुल फॉर्म होता है Lakshmibai national institute of physical education. तो इसकी स्थापना की गई थी ग्वालियर में, अतः इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला प्रश्न है, हृदय के पेसमेकर का कार्य क्या होता है? तो मानव हृदय की धड़कन को प्रारंभ करना इसका हो जाएगा राइट आंसर। बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है, लब डब ध्वनि किस क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? तो यह हृदय की क्रिया के कारण उत्पन्न होती है, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड। अगला प्रश्न है, एक मिनट में मनुष्य का हृदय औसतन कितनी बार धड़कता है? तो इसका आंसर आपको पता होगा बहत्तर बार। अगला प्रश्न है, मानव हृदय तक अशुद्ध रक्त कौन पहुंचाता है? तो इसका भी आंसर आपको पता होगा, फेफड़े की सिराएं मानव हृदय तक अशुद्ध रक्त को पहुंचाने का कार्य करती हैं। अगला प्रश्न है, दिल का दौरा किस कारण से होता है? तो दिल का दौरा हृदय में रक्त की आपूर्ति रुक जाने से होता है, अतः राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला प्रश्न है, मनुष्य में कुल कितनी जोड़े कपालीय तंत्रिकाएं होती हैं? तो इसका राइट आंसर है बारह जोड़े होती हैं तथा चौबीस कपालीय तंत्रिकाएं होती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग मुख्य रूप से चिंतन के लिए जिम्मेदार है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, अग्र मस्तिष्क। अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो एवरेज चौदह सौ ग्राम होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, तेरह सौ ग्राम से पंद्रह सौ ग्राम के मध्य। बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क में कितनी गुहाएं होती हैं? तो मानव मस्तिष्क में चार गुहाएं होती हैं।
अगला प्रश्न पूछा है, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो सबसे छोटी ग्रंथि मानव में होती है पीनियल ग्लैंड, जबकि पीनियल ग्लैंड का ऑप्शन इसमें नहीं दिया है। और आपको बता दें कि लार्जेस्ट ग्लैंड ह्यूमन में लीवर होती है, तो इस क्वेश्चन को भी आप देख लेंगे। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का तापमान कौन नियंत्रित करता है? तो मानव शरीर का तापमान नियंत्रित करने का कार्य हाइपोथैलेमस का होता है, अतः राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। प्रश्न है, ओलंपिक खेल का शुभ आरंभ किस देश से हुआ था? तो ओलंपिक खेल का शुभ आरंभ एथेंस देश से हुआ था, अतः राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। अगला प्रश्न है, ओलंपिक कितने वर्षों के अंतराल पर होता है? तो ओलंपिक चार वर्षों के अंतराल पर होता है। अगला प्रश्न है, ओलंपिक हॉकी में भारत ने कितनी बार स्वर्ण पदक जीता है? तो कुल आठ बार ओलंपिक हॉकी में भारत ने स्वर्ण पदक जीता है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है, ओलंपिक पदक विजेता प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो ओलंपिक में पहली बार जो भारतीय महिला जिन्होंने पदक जीता था वे थी कर्दम मल्लेश्वरी, अतः सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, भारत ने ओलंपिक में पहली बार कब भाग लिया था? तो भारत ने ओलंपिक में पहली बार 1900 में भाग लिया था, जो कि पेरिस में आयोजित हुआ था, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड। अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न है, ओलंपिक मशाल जलाने की प्रथा की शुरुआत कब की गई? तो ओलंपिक मशाल जलाने की प्रथा की शुरुआत सन 1928 में की गई थी, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला प्रश्न है, पहला ओलंपिक खेल किस वर्ष आयोजित किया गया? तो पहला ओलंपिक अठारह सौ छियानवे में आयोजित किया गया था, अतः राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड। अगला प्रश्न है, एशियाई खेल सबसे ज़्यादा बार किस शहर में आयोजित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, बैंकॉक में सबसे ज़्यादा बार एशियाई खेल आयोजित हुए हैं, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है, एशियाई खेल पहली बार किस वर्ष आयोजित किए गए थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार एशियाई खेल आयोजित किए गए थे। अगला प्रश्न है, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। अगले प्रश्न में पूछा है कि मानव शरीर में इन्फेक्शन रोकने के लिए कौन सा विटामिन मदद करता है? तो कुछ स्टडीज में पाया गया है कि जो विटामिन सी होता है वह इन्फेक्शन रोकने में मदद करता है, अतः राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, गाजर। अगला प्रश्न है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो इसका राइट आंसर है option number first, vitamin A के कारण रतौंधी होता है। बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न विटामिन ए की कमी के कारण क्या होता है? तो अभी अभी हमने आपको बताया कि विटामिन ए की कमी हो जाने के कारण रतौंधी रोग होता है, अतः फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा।
बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम होता है थायमिन। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमिन तथा विटामिन सी का नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, इसे भी आप याद रखेंगे। और रेटिनॉल विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है। अगला प्रश्न है विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम होता है बायोटीन तथा विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम होता है पायरिडॉक्सिन। अगला प्रश्न है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो जितने भी खट्टे पदार्थ होते हैं वे सभी विटामिन सी के अच्छे स्रोत में आते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर आंवला। अगला प्रश्न है विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत क्या होता है? तो विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत है सूर्य का प्रकाश। अगला प्रश्न है कौन सा विटामिन शरीर में भंडारित नहीं होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड विटामिन सी हमारे शरीर में स्टोर नहीं होता है। अगला प्रश्न है नपुंसकता किस विटामिन की कारण होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D vitamin D के कारण नपुंसकता हो सकती है। अगला प्रश्न है जल में घुलनशील विटामिन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third vitamin B और विटामिन सी दोनों ही जल में घुलनशील विटामिन होते हैं। अगला प्रश्न है किस विटामिन को हार्मोन भी माना जाता है? तो विटामिन ए तथा विटामिन डी दोनों को हार्मोन कहा जाता है, लेकिन इसका राइट आंसर होगा option number third vitamin D को खासकर हार्मोन कहा जाएगा, अतः राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला प्रश्न है लार किसके पाचन में सहायता करती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड स्टार्च के पाचन में लार सहायता करती है। बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है मानव शरीर में किस पोषक तत्व की कमी के कारण शरीर में वृद्धि धीमी हो जाती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर विटामिन की कमी के कारण। अगला प्रश्न है सब्जियों से मुख्यतः हमें क्या प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड विटामिन। अगला प्रश्न है एक गिलास पानी पीने से कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number second zero calorie. बात करें अगले प्रश्न की तो अगले प्रश्न है विटामिन की मात्रा सबसे ज़्यादा किसमें पाई जाती है? तो दिए गए ऑप्शन में सबसे ज़्यादा विटामिन सोयाबीन में पाई जाती है। अगला प्रश्न है टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर आंत। अगला प्रश्न है मानव शरीर का कौन सा भाग पीलिया से दुष्प्रभावित होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर यकृत यानी कि लीवर। बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है किस तत्व की कमी के कारण थायराइड घेंघा रोग बन जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर आयोडीन की कमी के कारण। अगला प्रश्न है हैजा का क्या कारण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड जीवाणु, और हैजा विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु बैक्टीरिया के कारण होता है। बात करें अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड आंवला। आंवला विटामिन सी जिसमें पाया जाता है वह स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कैफोसिस का कारण नहीं है? कैफोसिस का मतलब कुबड़ेपन से है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, मोटापे के कारण कैफोसिस नहीं होती है, जबकि कुपोषण, सोखे रोग व कंधे पर भारी बोझ उठाने से कैफोसिस हो सकती है। बात करें इस वीडियो के आखिरी प्रश्न की, तो आखिरी प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हमने आजमगढ़ यूनिवर्सिटी के physical education and yoga का क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशन देखा है। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें तथा हमें एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you.